एक ही काम रिपीट करने के लिए बोला गया तो आप इरिटेट हो जाओगे। जैसे एग्जांपल के लिए ले लो कि भाई आपके पास ढेर सारी पीडीएफ है और उनको आपको कॉम्प्रेस करना है और आप एक एक करके कॉम्प्रेस कर रहे हो, तो भाई यार ये इरिटेट है। या फिर आपको उन सारे पीडीएफ को convert करने के लिए बोला है एक्सेल वर्ड में या कोई और पीपीटी वगैरह सॉफ्टवेयर में, तो आप एक एक काम रिपीटेड करने के लिए डेफिनेटली इरिटेट हो जाओगे। लेकिन मैं एक ऐसा सॉफ्टवेयर बताने वाला हूँ जहाँ पे ये काम बैच प्रोसेस में होगा, मतलब एक साथ आप 50 फाइल को कॉम्प्रेस कर सकते हैं, convert कर सकते हैं, यहाँ तक भाई इस सॉफ्टवेयर की मदद से पीडीएफ को आप स्मूथली edit कर सकते हैं। यानी पीडीएफ में एग्जिस्टिंग टेक्स्ट को आप रिप्लेस करना चाहते हैं, नया टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं, भाई वाटरमार्क ऐड करना चाहते हैं, पीडीएफ में सिग्नेचर ऐड करना चाहते हैं, पीडीएफ में पासवर्ड देना चाहते हैं, ऐसे ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे आप इस पीडीएफ सॉफ्टवेयर की मदद से करने वाले हैं। और साथ ही में पीडीएफ के कंटेंट के ऊपर समरी निकालना है या पीडीएफ के साथ चैटिंग करना है, ऐसे AI टूल भी अवेलेबल है इस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर के अंदर। ये है Wondershare PDFelement। जी हाँ दोस्तों, आज इसी के बारे में बात होने वाला है। प्रैक्टिकली मैं बताने वाला हूँ भाई ये सॉफ्टवेयर आपके कैसे काम आने वाला है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो भाई इसके AI फीचर्स, साथ में बैच प्रोसेस और साथ में ये पीडीएफ edit कैसे करता है जानने के लिए, तो वीडियो एंड तक देखिए। मैं सतीश, complete technology चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. तो दोस्तों इंट्रो पार्ट में जिस सॉफ्टवेयर की मैंने बात की उसे डाउनलोड इंस्टॉल करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का वेब पेज या इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पे फ्री डाउनलोड ऑप्शन आपको मिल जाएगा। यहाँ पे क्लिक करके आप इस Wondershare PDFelement को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप इसे डाउनलोड और इंस्टॉल करोगे और ओपन करोगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पे आपको ढेर सारे ऑप्शन मिलेंगे। जैसे आपको ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे ओपन पीडीएफ, अगर आपके पास एग्जिस्टिंग पीडीएफ यहाँ से आप ओपन करो। पीडीएफ को डायरेक्टली edit करना है तो edit pdf, convert करना है तो convert PDF, OCR PDF, request e sign और बैच PDFs. जी हाँ, एक साथ बहुत सारी पीडीएफ के ऊपर काम करना है, एक साथ बहुत सारी पीडीएफ convert करनी है या उसका ओसीआर रीड करना है तो यहाँ पे ये ऑप्शन दिया गया। इसके अलावा अगर आप ऑल टूल्स पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे ढेर सारे टूल्स आपको मिलेंगे, जहाँ पे edit से रिलेटेड टूल मिलेंगे, convert से रिलेटेड मिलेंगे, क्रिएट से रिलेटेड मिलेंगे, बैच प्रोसेस मिलेगा, AI tools मिलेंगे, इवन पीडीएफ को प्रोटेक्ट करने से रिलेटेड टूल भी मिलेंगे और सारे ऑप्शन यहाँ पे मिलेंगे। फिलहाल तो मैं edit pdf आपको दिखाने वाला हूं, तो मैं edit pdf पे क्लिक करता हूं। जैसे मैंने क्लिक किया, ये मुझे पूछ रहा है कि भाई पीडीएफ आपकी कहाँ पे सेव है, तो मैं उसे सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक पीडीएफ सिलेक्ट कर ली, जैसे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक इनवॉइस है मेरा और मैं इसे ओपन कर रहा हूँ। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये इनवॉइस एडिटिंग के लिए आ चुका है। मैं कंपनी का नाम बदलना चाहता हूँ या कंपनी का एड्रेस बदलना चाहता हूँ। ये यहाँ पे पीडीएफ में जहाँ कहीं पे भी कोई भी कंटेंट मुझे ऐड करने तो मैं ऐड कर सकता हूँ। जैसे मुझे यहाँ पे इनवॉइस नंबर ऐड करना है तो वो भी मैं कर सकता हूँ, या एग्जिस्टिंग कंटेंट को मैं बदल सकता हूँ। तो एबीसी कंपनी की जगह मुझे XYZ company add करनी तो मैंने XYZ लिख दिया है। आप देख सकते हैं मैं इसकी साइज़ बढ़ा देता हूँ।
इसको मैं यहाँ से उठा के कहीं पे और ऊपर रखना चाहता हूँ तो और ऊपर, तो इसकी पोजीशन बदल सकता हूँ। यहाँ पे कंटेंट मैं एडिट कर सकता हूँ, जो बहुत ही सिंपल है, क्योंकि सारे कंटेंट यहाँ पे पीडीएफ के अंदर के एडिटेबल फॉर्मेट में यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। नॉट जस्ट दैट गाइज, अगर आपको इसमें कुछ और टेक्स्ट ऐड करना है तो वहाँ पे ऊपर आपको टूल बार मिल जाता है। यहाँ पे देखिए टूल बार मिल रहा है, add text, add image, add link, watermark, background, बहुत कुछ है। तो मैं ऐड टेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पे इनवॉइस नंबर ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और इनवॉइस नंबर ऐड कर रहा हूँ वन ज़ीरो ज़ीरो वन, या जो जो इन, जो भी इनवॉइस नंबर आपको लिखना है वो लिखिए। उसके बाद इनवॉइस डेट ऐड करनी है, उसके बाद ड्यू डेट ऐड करनी है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। उसके अलावा आप यहाँ पे ऐड इमेज पे क्लिक कीजिए। अगर आपके पास आपकी कंपनी का लोगो है, वो इमेज है, तो वो आप वहाँ पे ऐड कर दीजिए और इस इमेज को कहाँ पे रखना है वहाँ पे रखिए। अब ये तो बहुत बड़ी इमेज आ गई, इसको हम यहाँ पे छोटा कर लेते हैं। यहाँ पे इमेज की साइज़ आप इस तरह से कम कर सकते हैं कॉर्नर पॉइंट से। इवन इमेज को रोटेट करना, क्रॉप करना, सारे ऑप्शंस यहाँ पे इन्होंने दिए हैं। तो आप आपके इनवॉइस में लोगो ऐड करना है, बेसिकली आपके जो पीडीएफ है उसमें लोगो ऐड करना है, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसके ऊपर लिंक देनी है तो ऐड लिंक पे क्लिक कीजिए, लिंक ऐड कर सकते हैं। इसमें आपको वाटरमार्क ऐड करना है, चलो ठीक है, वाटरमार्क ऐड करना है मुझे, तो मैं ऐड वाटरमार्क पे जाता हूँ। यहाँ पे टेक्स्ट वाटरमार्क डालना है तो मैं यहाँ पे ऐड करूँगा। अगर मुझे फाइल वाटरमार्क ऐड करना है तो मैं फाइल में जाऊँगा, यहाँ पे क्लिक करूँगा और फाइल में जो भी मेरे पास इमेज है वो मुझे एज ए वाटरमार्क ऐड करनी है। ये इमेज दिखाई दे रही है, लेकिन ये इमेज जो है ना बहुत ज़्यादा डार्क नज़र आ रही है और साथ में ये आपको दिखाई दे रहा है थोड़ा सा रोटेट भी है फोर्टी फाइव परसेंटेज, तो मैं इसको जीरो परसेंटेज करता हूँ, ये सीधा रहे, राइट, ये मेरा रॉकेट सीधा रहे। और उसके बाद मैं चाहता हूँ कि इसकी ओपेसिटी कम करूँ, तो मैं यहाँ से इसका जो ट्रांसपेरेंसी यहाँ पे आप दिखाई दे रहा है, वाह इंटरेस्टिंग। तो आप इस तरह से वाटरमार्क ऐड कर सकते हैं। इवन इसकी साइज़ भी एडजस्ट कर सकते हैं, इसकी पोजीशन भी आप चेंज करवा सकते हैं कि भाई आपको कहाँ पे रखना है, जहाँ पे भी आपको रखना है वहाँ पे आप रख सकते हैं। एंड उसके बाद उसे आप अप्लाई बटन पे क्लिक करो। यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शंस उन्होंने दिए कि भाई सभी पेजेस पे अप्लाई करना है, कोई पर्टिकुलर पेज पे अप्लाई करना है, और उसके साथ टाइटल वगैरह के भी ऑप्शंस दिए। तो बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। आप अप्लाई बटन पे क्लिक करो, ये वाटरमार्क भी यहाँ पे ऐड हो जाएगा। क्या बात है। उसके अलावा पीडीएफ में आपको हेडर एंड फुटर ऐड करना है तो हेडर एंड फुटर यहाँ पे क्लिक करके ऐड करो। और उसके अलावा और भी ऑप्शन जैसे पीडीएफ में आपको पेज नंबर ऐड करना है तो वो भी यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। तो पीडीएफ एडिट करने के लिए बहुत ही आसान सॉफ्टवेयर है। इतना ही नहीं, pdf editor के अलावा इसमें ढेर सारी चीज़ें जिसको हम स्टेप बाय स्टेप जानने वाले हैं। जैसे अब मैं कोई भी पीडीएफ को convert करना चाहता हूँ, इस पीडीएफ को आपको किस में convert करना है, वर्ड में convert करना है, एक्सेल में करना है, पीपीटी में convert करना है, इमेज में करना है, क्या करना है इस पीडीएफ के साथ। तो मैं इसको वर्ड में convert करना चाहता हूँ तो टू वर्ड पे क्लिक करूंगा। पहले ये जो चेंजेस किए मैंने इसे मुझे सेव करने पड़ेंगे आपको, और कुछ ही सेकेंड्स के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वर्ड में convert हो रहा है और desktop पे सेव हो जाएगा, नो प्रॉब्लम। आप अलग सा आउटपुट फोल्डर भी स्पेसिफाई कर सकते हैं, उसको हम ओपन करना चाहते हैं, जहाँ पे भी सेव है ओपन फोल्डर करते हैं।
फोल्डर ओपन हो गया है और इनवॉइस हमारे सामने वर्ड में आ चुका है। लेट्स सी, वाओ इंटरेस्टिंग, पूरा पूरा इनवॉइस जो था वहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट का वो वर्ड में आ चुका है। तो हम किसी भी एप्लीकेशन में यहाँ पे convert कर सकते हैं, बस एक क्लिक से convert बटन पे क्लिक कीजिए। अब इस PDFelement के AI टूल के बारे में हम जानकारी लेते हैं। मैं यहाँ पे ओपन पीडीएफ पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे मेरी एक पीडीएफ है डेटा एनालिस्ट रोड मैप से रिलेटेड, मैं इसे ओपन कर रहा हूँ। जैसे मैं ओपन करूँगा राइट साइड में आप देख सकते हैं कि भाई इस पीडीएफ के साथ आपको चैट करना है, तो chat with pdf और chat with AI भी ऑप्शन आपको दिया है। तो सबसे पहले मैं पीडीएफ के साथ चैट करना चाहता हूँ, तो उसने यहाँ पे बोला है इस तरह के आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, can you summarise the content of PDF. दूसरा है what are the key points, तो मैं की पॉइंट्स निकालना चाहता हूँ, राइट। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, या समरी का चाहता हूँ तो मैं समरी पे क्लिक करूंगा। तो चलिए मैं ये क्वेश्चन पे क्लिक करूंगा, या फिर मेरे मन में कोई और सवाल है इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, तो वो सवाल मैं यहाँ पे टाइप करूंगा और यहाँ पे सेंड बटन पे क्लिक करूंगा जो कि AI टूल है। तो फिलहाल मैं what are the key points पे क्लिक करता हूँ एंड लेट्स सी। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कुछ ही सेकेंड्स के अंदर रिजल्ट आ रहा है, key points about becoming data analyst include understanding the role and responsibilities. तो ये की पॉइंट आपको बता रहा है। इवन वहाँ पे वो बता रहा है कि पेज वन, टू पॉइंट वन, सब हर एक का यहाँ पे लिंक दिया है जहाँ से उसने की पॉइंट्स उठाए, राइट। तो ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इवन आप अगर डॉक्यूमेंट का समरी चाहते हैं सो आप यहाँ पे टाइप करो, पीडीएफ के साथ आप चैट कर रहे हो, समरी ऑफ डॉक्यूमेंट, भाई इस पीडीएफ डॉक्यूमेंट की समरी मुझे दे दो, give me the summary of document. जैसे आप ये टाइप करोगे इस डॉक्यूमेंट की समरी निकल के यहाँ पे आ जाएगी। तो भाई यहाँ पे ये चैट करना बहुत ही आसान हो गया पीडीएफ के साथ। बस आप आपकी क्वेश्चंस टाइप करो और उससे रिलेटेड जो भी जवाब है वो यहाँ पे आपको लाके देगा। ये तो मैंने chat with pdf किया, इसके अलावा यहाँ पे ड्रॉप डाउन में क्लिक कीजिए, chat with AI पे क्लिक कीजिए और chat with AI में आप यहाँ पे AI के साथ डायरेक्टली चैटिंग कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे उन्होंने प्रॉम्प्ट्स भी लिख के दिया है आपको, please give me three ideas about how to plan good new year's resolution. दूसरा प्रॉम्प्ट दिया, compare story telling techniques in novels and in films. तो आप AI को जैसे चैट जीपीटी को आप सवाल पूछते हैं वैसे आप यहाँ पे सवाल पूछ सकते हैं, और जैसे आप सवाल पूछेंगे कुछ ही सेकंड्स के अंदर प्रॉपरली यहाँ पे जवाब आपको मिलेगा AI की तरफ से। तो AI के साथ आप चैट कर सकते हैं, आप अपने पीडीएफ के साथ चैट कर सकते हैं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग AI फीचर इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है। उसके अलावा यहाँ पे अगर AI असिस्टेंट पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे AI चैट से रिलेटेड तो ऑप्शन मिलेगा, AI समराइज, AI ट्रांसलेट भी ऑप्शन मिल जाता है, इवन AI ग्रामर चेक और AI जनरेटेड पीपीटी वगैरह भी यहाँ पे ऑप्शन मिलते हैं। मतलब ढेर सारे ऑप्शंस उन्होंने दिए कि भाई अगर आपको इस डॉक्यूमेंट को ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो भाई आप चाहते हैं कि भाई क्या करना है, आप चाहते हैं वर्ड ट्रांसलेटर तो वर्ड ट्रांसलेटर पे जाइए और यहाँ पे जाकर आप अपना पैराग्राफ उठा के डाल दीजिए। जैसे मैंने ये पैराग्राफ को कॉपी कर लिया, जैसे मैंने कॉपी किया ये पैराग्राफ यहाँ पे आ चुका है और मैं ट्रांसलेट बटन पे क्लिक करने के पहले लैंग्वेज चेंज करूँगा। तो डिटेक्ट लैंग्वेज में इंग्लिश लैंग्वेज है और यहाँ पे मैं इसे हिंदी में करना चाहता हूँ। डिटेक्टेड में लैंग्वेज ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगी यहाँ पे। उसके बाद मैं हिंदी में उसे ट्रांसलेट करना चाहूँगा। ट्रांसलेट बटन पे मैं क्लिक करता हूँ तो जो भी पैराग्राफ मैं पीडीएफ में से सिलेक्ट करूँगा वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है हिंदी में ट्रांसलेट हो चुका है, राइट। उसके अलावा यहाँ पे इनका रिक्वेस्ट ई साइन भी ऑप्शन है। आप डॉक्यूमेंट सेंड कर सकते हैं दूसरों को जहाँ पे साइनिंग करने के लिए। तो आप अपना डॉक्यूमेंट, अपनी फाइल सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद ऐड रिसिपिएंट्स में जाइए, उसके बाद भाई ऐड रिसिपिएंट्स में उसका ईमेल आईडी यहाँ पे ऐड कर दीजिए। सीसी में अगर किसी को ऐड करना है तो वो भी ऐड कर दीजिए। एंड आपको सेंड करना है email in order, send reminder भी करना है तो आप यहाँ पे कीजिए। उसके बाद रिसिपिएंट्स लिस्ट में मैंने ईमेल आईडी ऐड कर दिया। सपोज यहाँ पे कोई मैसेज आपको लिखना है, सेंड ईमेल इन ऑर्डर या फिर सेट रिमाइंडर भी आपको ये करना है कि भाई डेली ये मॉर्निंग में रिमाइंडर जाए उसे। उसके बाद नेक्स्ट कीजिए और नेक्स्ट करते ही यहाँ पे क्या होगा, ये डॉक्यूमेंट ई साइन के लिए सेंड हो जाएगा। नेक्स्ट करते ही यहाँ पे क्या आ रहा है, रिक्वेस्ट ई साइन का ऑप्शन है, गेट इट। नेक्स्ट करते ही यहाँ पे रिक्वेस्ट ई साइन का ऑप्शन इस तरह से बॉक्स आता है और आपको लगता है कि भाई यार सिग्नेचर इनिशियल यहाँ पे होना चाहिए, तो यहाँ पे बॉक्स ऐड कर दीजिए और बॉक्स ऐड करते ही यहाँ पे सेंड बटन पे क्लिक कीजिए। तो जैसे आप सेंड करोगे, invoice dot P D F has successfully send for signature. Let's see, यहाँ पे मैंने जीमेल ओपन किया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं वंडरशेयर डीसी की तरफ से सिग्नेचर रिक्वेस्ट फॉर इनवॉइस आ चुका है और यहाँ पे digital signature sign the document करके ऑप्शन आ रहा है। क्या बात है, यहाँ से भाई डायरेक्टली वो पर्टिकुलर पर्सन एग्री करेगा एंड कंटिन्यू करेगा साइन के लिए। And here it is, you can sign here. Wow, interesting. यहाँ पे sign in sign here button पे क्लिक करो, ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मैं डिजिटली साइन कर लेता हूँ सपोज एग्जांपल के लिए, ओके। और उसके बाद यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक करो, ये साइन यहाँ पे ऐड हो गई और submit signature. Interesting, sign successfully, no thanks. और जैसे ही आप वो साइन के लिए भेजोगे और दोबारा आपके पीडीएफ में आकर Wondershare PDFelement में आकर देखोगे तो यहाँ पे आपकी पीडीएफ में यहाँ पे साइन किया हुआ रहेगा गाइस, राइट। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये साइन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जो कि जिसको भी आपने ईमेल किया था वहाँ पे मैंने आपको साइन करके दिखाया और वो आप पीडीएफ वंडरशेयर में आकर ओपन देखोगे तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि भाई आपने पीडीएफ कब भेजा था, कब साइन हो चुका है। तो अलग-अलग एग्रीमेंट यहाँ पे साइन करने के लिए बहुत इंटरेस्टिंग है डिजिटली साइन लेने के लिए। उसके अलावा जब आप पीडीएफ को ओपन कर लेते हैं सॉफ्टवेयर के अंदर तो यहाँ पे कमेंट का ऑप्शन भी आता है, जहाँ पे आप पीडीएफ के अंदर अलग-अलग एनोटेशन कर सकते हैं। आपको हाईलाइटर यूज़ करना है, कोई चीज़ स्पेसिफिकली हाईलाइट करनी है इस पर्टिकुलर पीडीएफ के अंदर, तो आप यहाँ पे जाकर इसे ऐसा सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे हाईलाइट हो चुका है, यहाँ पे ये हाईलाइट हो रहा है, राइट। इवन हाईलाइटर के अलावा यहाँ पे आप पेंसिल यूज़ कर सकते हैं, कोई चीज़ ऐसा मार्क करनी रहती है तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, राइट। ओके, इंटरेस्टिंग ऑप्शंस यहाँ पे और भी दिए जो आखिर आप यूज़ करके देख सकते हैं इन्हें। अच्छा, इस पीडीएफ में आपने जितने भी कंटेंट लिखे वो कंटेंट आपको अलग से चाहिए तो वो ओसीआर से आप ले सकते हैं। जैसे कोई पीडीएफ आपने जो बनाई है वो इमेज फॉर्मेट में हो सकती है, तो उसके अंदर के कंटेंट आप सेलेक्ट नहीं कर पाते, तो यहाँ पे ओसीआर ऑप्शन दिया है, तो ओसीआर एरिया सेलेक्ट करो या ओसीआर डायरेक्टली आप करो। जैसे मैंने ओसीआर पे क्लिक किया, यहाँ पे आप देख सकते हो ओसीआर प्रोसेसिंग, मतलब आपकी पीडीएफ को इमेज फॉर्मेट में भी रहेगी तो वो पूरा रीड करेगा और उसके अंदर के कंटेंट को वो टेक्स्ट फॉर्मेट में आपको ला के देगा और उसे आप ईजिली कॉपी कर सकते हैं। इवन वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे आप सिलेक्ट करोगे यहाँ पे आपको ओसीआर फॉर्मेट के सारे कंटेंट दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे ऊपर भी देख सकते हैं ये टाइटल पूरा का पूरा इमेज फॉर्मेट में था, तो मैं इसे भी अभी कॉपी कर पा रहा हूँ क्योंकि ये कंटेंट ओसीआर से रीड हो चुके हैं। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है जो कि यहाँ पे दिया गया है। उसके अलावा आपको पीडीएफ को कंबाइन करना है तो कंबाइन पीडीएफ का भी ऑप्शन दिया है, ये मैं डोंट सेव करना चाहता हूँ। यहाँ पे अगर आपके पास एक ऑलरेडी पीडीएफ ओपन है, कोई और पीडीएफ आपने ओपन की, ऐड फाइल पे जाओ और आपको सपोज ये दोनों पीडीएफ को कंबाइन करना है, ये मोबाइल सेल्स का भी डेटा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो ये दोनों पीडीएफ को आपको कंबाइन करना है। आप अप्लाई बटन पे क्लिक कीजिए, आप यहाँ पे इजीली पेज वन और पेज टू को कंबाइन कर सकते हैं। और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये दोनों भी पेज वन पेज टू आ चुका है, कंबाइन हो गया और इसे आप सेव करोगे तो एक नई फाइल यहाँ पे तैयार हो जाएगी। उसके अलावा पीडीएफ के कंपेयर भी कर सकते हैं, दो पीडीएफ के बीच में क्या डिफरेंस है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। और पीडीएफ को आप कंप्रेस भी कर सकते हैं, साइज कम करनी इस पीडीएफ की, तो यहाँ पे कंप्रेस बटन पे क्लिक किया है, यहाँ पे 140 के बी इसकी साइज आ रही है। मैं इसको सिलेक्ट करूँगा, मीडियम आपको कैसा रखना है, हाई कंप्रेशन रखना है, मीडियम कंप्रेशन, तो हाई कंप्रेशन रखो, सेव टू सोर्स फोल्डर में सेव हो जाएगा, अप्लाई। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्रेस हो चुका है ये, और ये लगभग 50% साइज इसकी रिड्यूस हो चुकी है। आप ओपन फोल्डर करके इसका जो कंप्रेस वाला वर्जन है वो भी देख सकते हैं। आप कंप्रेस वाला वर्जन देखिए, इसकी क्वालिटी बिल्कुल ज़्यादा लूज नहीं हुई है, बट ये कंप्रेस कर दिया है इसने। कंप्रेस के अलावा यहाँ पे बैच पीडीएफ का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको। बैच पीडीएफ में आप एक साथ मल्टीपल पीडीएफ के ऊपर काम कर सकते हैं। जैसे मल्टीपल पीडीएफ में आपको वाटरमार्क लगाना है या मल्टीपल पीडीएफ को आपको convert करना है या कंप्रेस करना है। जैसे मल्टीपल पीडीएफ को आपको कंप्रेस करना है तो मैं ऐड फाइल्स पे क्लिक करूंगा। मेरे पास यहाँ पे चार पांच पीडीएफ फाइल है, मैं सभी को एक साथ सेलेक्ट करूंगा और सबको मुझे कंप्रेस करनी है। तो मैं यहाँ पे पहले कंप्रेस ऑप्शन सेलेक्ट करूंगा कि मुझे मीडियम कंप्रेस करना है, हाई कंप्रेस करना है। मैं यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करूंगा। जैसे मैं अप्लाई करूंगा ये सारी पीडीएफ एक साथ कंप्रेस हो जाएगी कुछ ही सेकंड्स के अंदर। यहाँ पे आप इसकी साइज भी देख सकते हैं कितनी कंप्रेस हो गई है, राइट। और ये सारी की सारी आपकी सोर्स फोल्डर में सेव हो जाएगी। जैसे आप अप्लाई करते हो सोर्स फोल्डर भी ओपन हो जाता है और यहाँ पे जाकर देखोगे तो वो सारी पीडीएफ यहाँ पे सेव हो चुकी है। बैच कंप्रेस वन टू वन टू ऐसा नाम यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। इसके अलावा आप पीडीएफ को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे प्रोटेक्ट पे जाइए, इनक्रिप्ट बटन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे open password PDF open password के लिए आपको जो पासवर्ड देना है वो पासवर्ड एंटर करके इस पीडीएफ को आप प्रोटेक्ट भी रखिए। और साथ ही में आपको कौन से लेवल का इंक्रिप्शन देना है वो भी आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे ऑर्गेनाइज एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है जहाँ पे आप पीडीएफ को ऑर्गेनाइज भी कर सकते हैं। मतलब आपके पास ढेर सारे पेजेस है। जैसे एग्जांपल के लिए मैं क्या करता हूँ, दूसरा पीडीएफ ओपन करता हूँ जहाँ पे मेरे पास बहुत सारे पेजेस है। तो ये पीडीएफ आपको दिखाई दे रहा है और जब मैं ऑर्गेनाइज पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास बहुत सारे पेजेस है। तो मैं चाहता हूँ पेज टू को वन की पोजीशन पे रखना या वन को टू की पोजीशन पे रखना, तो मैं ऐसा शिफ्ट कर सकता हूँ।
पे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पेज थ्री को मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप किया वन की पोजीशन पे। तो पीडीएफ को ऑर्गेनाइज करना भी यहाँ पे बहुत आसान है। और दोस्तों अगर आप इस पीडीएफ को सुनना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे आपको ये पीडीएफ दिखाई दे रहा है, मैं सुनना चाहता हूँ तो भाई व्यू पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे रीड लाउड ये ऑप्शन मैं एक्टिवेट करूंगा। जैसे मैं इसे एक्टिवेट करूंगा,
Of roadmap for data analyst. So, you want to become a data analyst. You've done your research and decided this is the career for you, or maybe you keep hearing.
अब मैं इसे स्टॉप कर रहा हूँ, स्टॉप कर देता हूँ और ये पीडीएफ आप पढ़ने की जगह सुन भी सकते हैं। बस व्यू में क्लिक करके यहाँ पे रीड अलाउड एक्टिवेट कीजिए। इसके अलावा आपको दो पेजेस एक साथ देखने हैं तो यहाँ पे ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है सिंगल पेज स्क्रोलिंग अभी दिखाई दे रहा है, आप इसे टू पेज ऑप्शन पे ला के रख सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है, जैसे मैं क्लिक कर देता हूँ टू पेज, दो पेजेस एक साथ। इसके अलावा आप इसे स्प्लिट भी कर सकते हैं। यहाँ पे स्प्लिट व्यू भी है, स्प्लिट वर्टिकली। तो वर्टिकली क्या होगा, यही पीडीएफ का सिंगल अलग अलग प्रीव्यू आपको मिलेगा। इस पर आप अलग सा सेकेंड पेज रख सकते हैं, इसका इसके ऊपर आप पहला पेज रख सकते हैं। तो ये रीडिंग मोड आप एक्टिवेट कर सकते हैं ऐसे, या फिर आप वर्टिकल की जगह हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल ये कीजिए, स्प्लिट कीजिए, आई मीन टू से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हॉरिजॉन्टल स्प्लिट हो गया है, राइट। ऊपर जो प्रीव्यू दिखाई दे रहा है वो भी नीचे। तो ये रीडिंग मोड यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरह से दिया गया है, जिससे आप अपने पीडीएफ पढ़ने का एक्सपीरियंस को नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे फीचर्स हैं, मैं बताने जाऊंगा तो भाई एक दो घंटा भी कम पड़ेगा इस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर के लिए। हालांकि इसके कुछ फीचर्स पेड है, कुछ फीचर्स फ्री है, तो ज़रूर जो फीचर्स फ्री है उनका आप आनंद ले सकते हैं, मज़ा ले सकते हैं। डाउनलोड कीजिए अभी के अभी, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है Wondershare PDFelement की। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, कमेंट भी कीजिए। हम मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.